भारत वर्ष की संस्कृती तथा सभ्यता बरसों या सदियों की नहीं युगों की परंपरा से बन्थी है इस भूमी के हर कोने में इस विशाल संस्कृती के मानदंड दिखाई देते हैं लेकिन उनकी खोज और अभ्यास के लिए कठिनाईयों के मार्क पर चलना पड़ता है ये कहानी उस व्यक्तित्व की है जिसका पूरा जीवन इनही रास्तों से आगे बढ़ा है इस देश का इतिहास नए सिरे से खोजने वाली और इस संस्कृती को एक नया आयाम प्रदान करने वाली इस हस्ती का नाम है पद्मश्री डॉक्टर विश्णू श्रीधर वाकनकर जिन्हें सभी हरिभव वाकनकर के नाम से जानते हैं हरिभव का जन चार मई 1919 को मध्यप्रदेश के निमस नाम के गाउ में हुआ बच्पन से ही उन्हें विभन भाषा और संस्कृतियों के संस्कार मिले जो आगे चलकर उनके जीवनकार्य की नीव बन गये हरिभव ने अपना पूरा जीवन भारत की सांस्कृतिक परंपरा को पुनरजिवित करने के लिए समर्पित किया उन्होंने उज्जयन के विक्रम विश्वविद्यालय में पुरा तत्व विभाग और संग्रालय की स्थापना की भारत के इतिहास को नई सोच और नई दृष्टी देने वाले इस महान विभूति के कार्य को समझने का ये अल्पसा प्रयास है भारत में ललित कलाओं की बहुत पुरानी और व्यापक परंपरा है हमारी समृद्ध कलाओं का प्रतिबिम्ब हमारी चित्र, मृत्य तथा संगीत में सदा जलगता है इन कलाओं से जुड़े हुए कलाकारों को एक साथ एक छत्र के नीचे लाकर अपनी विचार परंपरा का परिचय भारत के हरक शेत्र में विस्तारित करने और उसे अवाधित रखने हे तू हरिभाउजी ने अपने कुछ साथियों समवेत 11 जनवरी 1981 के शुब दिन पर संसकार भारती की नीव रखी और जीवन परियंत उसके महामंत्री रहे नए कलाकारों को प्रोचसाहित करना, उन्हें कला संसकृती से परिचित करवाना तथा परंपरा और नव्यता का संगम कराना ये उदात्त कार्य संसकार भारती की और से देश-विदेश में हो रहा है संसकार भारती का बोधचिन्न हरिभाव जी की कलपना शीलता दिखाता है संसकार भारती का बोधचिन्न चक्र कुणार के सूर्य मंदिर के रथचक्र से लिया है लेकिन इस चक्र को थोड़ा तिर्चा बना कर चलायमान होने का आभास उन्होंने निर्मान किया है चित्रकार होने के साथ साथ हरिभाव एक संस्कृती पुरुष, पुरातत्व पुरोधा, इतिहास के शलाका पुरुष, शिल्प शास्त्रिय चिन्तक, साहित्यकार और निराभिमानी सरधई समाज सेवी भी थे उन्होंने भारत, यूरोप और अमरिका में अपने जीवनकाल में चार हजार से अधिक शैलाश्रियों की खोश की और प्रावाणिक अध्यन किया, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण है भीमबेट का भोपाल से लगभग 40-45 किलोमिटर दूर एक छोटे से तीले परस्थित शैलाश्रे, अपनी कथा बताने के लिए संभवता ये वाकनकरजी की ही प्रतिक्षा कर रहे थे 1957 में भोपाल से नागपूर जाते समय हरिभव का ध्यान तीले परस्थित अलग से दिखने वाली पत्थरों की रचना पर गया पूछने पर पता चला कि यहां कई शैलाश्रे हैं और ये जगे भीमबैठका नाम से जानी जाती है वे बर्खिडा स्टेशन पर उतर गए और उनके कदम बढ़ चले इन शैलाश्रे की ओर लगभग 15 सालों तक हरिभव हर शनवार और इतवार भीमबैठका आते रहे और 25 किलोमेटर की क्षेतरफल में बसे इन 838 शैलाश्रेओं में से अनेकों की खोश की जिसमें से लगभग 500 शैलाश्रे चितरित है अनेक मुल्यांकनों ने यह सिद्ध किया है कि इन शैलाश्रेओं में मानव सबुदाय का अस्तित्व लगभग 1,000,000 साल पूर्व से भी अधिक रहा है भीम बेटका के शैलाश्रेओं का कालन निर्धारण उत्तर पाशान युग से लेकर एतिहासिक युग तक निर्धारित हुआ है यने आज से 10,000 साल पूर्व से लेकर 300 साल पूर्व तक के शैलाश्रेओं यहाँ दिखाई देते हैं जिसमें आखेट याने शिकारद्रिश, युद्धद्रिश, व्यक्ति चित्र, पशूपक्षी इस प्रकार के विविद विश्यों पर आधारित चित्र दिखाई देते हैं वाकनकरजी की अथक निश्ठा और उनके असीम परिश्रम के कारण ही आज ये खजाना भारतिय सभ्यता का मानबिंदू बन गया है युनेस्कों ने सन 2003 में इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट का गरजा प्रदान किया है हरिभाव हमेशा कहते थे कि मेरे कारण भीम बेटका प्रसिद्ध नहीं हुआ बलकि भीम बेटका के कारण मैं प्रसिद्ध हुआ हूँ हरिभाव को भारतिय संस्कृती और खुद के भारतिय होने पर बहुत गर्व था संभवता इसी कारण हरिभाव ने पहली बार उरा तत्विय द्रिष्टिकों से वैदिक सरस्वती नदी के शोध के अभियान का प्रारंब किया कुल 4000 किलोमेटर के इस यात्रा का आरंब 20 नवंबर 1985 को हरियाना के आदि बदरी से हुआ जैतरिवरे नरश्वती नई दिली में हम लोग ने माता जीं की पूजा करने के बाद वहां से प्रेस क्लब में जाकर प्रेस का एक जो वली और उसनों उनको हमारे सारे सरस्वती शोधा वियान का परचे दिया और पिर वहां से अब हम लोग जगा जरी पहुंच गए हैं यहा और एक महिने बाद 18 डिसंबर 1985 को सोमनाथ में यात्रा समाप्त हुई वाकनकरजी ने प्रथम सैटलाइट के द्वारा सरस्वती के प्रवाह की तस्वीरे प्राप्त की उसका ठीक से अध्यान करने के पशात वे अपने साथियों और शिशों के समवेत सरस्वती नदी की खोज में निकल पड़े यात्रा के बीच स्थानिक लोगों से बाच्चीत करते हुए सरस्वती नदी के बारे में कई सारी माननिताय, कहानियों और गीतों के माध्यम से हरिभाव और उनके साथियों को पता चली ये लोग भी स्थानिक लोगों और इतिहास के अभ्यासकों को अपने खोज कार्य की जानकारी देते रहें सरस्वती के जन्म के बारे में और उसको कहां से निकली ये भी बहुत पार ऐसा होता है कि मैं ऐसा समझता हूं कि ये तो जैसे से शिवालिक्स का अभ्योल हो रहा था इसके श्रोतों में परिवर्टना रहा था इसके सहोधर जो बहने थी वो इससे और दूर दूर जा रही जो इससे आगर मिलती रहती थी बहुत इससे दूर होती गई और इस कारण धिरे धिरे यहां पर एक रिक्टता खड़ी हुई जिसके कारण ये सारा महंजदार हरप्पा की इतनी बड़ी प्रचंड सब्यता यहां से नष्ट नहीं हुई है नष्ट होने का कोई प्रमाण आ शाहिए नहीं किसी नदी का नहीं किया गया इजना मिशाल ये नदी आज लुक्त हो गई ऐसा आपने को लगता है पर एक अनुगव जो हम कर रहे हैं वो यह है कि इसी प्रमाण के किनारे किनारे जब हम जाते हैं तो पानी बड़ा मीठा होता है इससे जरा हम चार फरलांग इदर या चार फरलांग उदर जाते हैं पानी में खारा बनाने लगता है और इसलिए इसको हम कहते हैं अंतस्रीला है ये बहरे ये इस रेती के बीच में से ऐसा लगता है प्रमाण इसका कहीं ने कहीं ज़रा बराबर चला जा रहा है और यहीं आनुगव रायस्थान में भ वाकनकर जी, मोरोपंत पिंगले जी और अन्य साथी उन्हें हडपा संस्कृती, भारत के बूल निवासी आर्य, भारत की प्राचिन निता एवं वैभाव के बारे में भी बताते रहे. विश्व के सामने रखना चाहिए, कि कोई आर्य जाती की जाती नाम की कोई जाती और सेंट्रल इश्या से इस देश में नहीं आई, और इसकी उत्वत्ति, इसका विकास, इसका सब कुछ जो कुछ हुआ है, वो इसी भूमी में हुआ है, इस अन्याय को दूर करना आवश्चक आज ये वैदिक काल का जो अंतियास है, वो हरप्पा के एक पूरवकी, इसको प्रिय हरप्पन कहते हैं, आजकल काली बंगा में वो मिला है, काली बंगा में एक बड़ी भारी विशाल यद्निशाला मिली, अरे यद्निशाला मिलते ही, डंके की चोट पर ये चिल्ला चिल् कि नगो ये वैदिक समस्कृति का सबसे बड़ा प्रमान मिला है विशाल का एक कोट परकोटा मिला है उस परकोटे के अंदर एक विशाल यद्नेशाला मिली यद्नेशाला के अंदर तीन यद्ने कुंड मिले इतने ही नहीं तो तो उसीत्तने कुंडा के अंदर जो बली देगे इए एश्यों के अड्टिया मिली है यजरवेद के पत्धत ही पत्तिंगे आनुसारarl मि्ट्टी के गोले बनाकर अगिनी इस प्रकार निर्भय होकर वाकनकरजी अपने विचार प्रकट करते और स्थानिक लोगों के साथ ही इथिहास कारों का भी प्रबोधन कर दे उनकी बातों में हावभाव में देश के प्रती अतिव प्रेम दिखता और भारत की प्राचिनता विश्व के सामने उजागर करने की तडप और व्याकुलता साफ नजर आती डॉक्टर वाकनकर जी की एक और खोज एवं प्रस्तावना ने उन्हें वैश्विक प्राच्चत द्रश्टा बनाया पुर्जेन से 30 किलोमेटर की दूरी पर डॉंगला गाओं उस स्थान की खोज की जहां करकरेखा स्थानी देशांतर एक दूसरे को काटते हैं और प्रस्ताव किया कि डॉंगला को अब विश्विशुन्य देशांतर बिंदु के रूप में माननेता मिलनी चाहिए और अपसे आंतरराश्य समय गणना देशांतर से होनी चाहिए GMT नहीं, DMT होना चाहिए हरिभाव ने भारत के विभिन कोनों में अनेको उत्खनन किये है और अपने शोधों की विश्वसनिय प्रामानिक्ता सिद्ध की जैसे के भानपूर काय था दंगवाडा ऐसे कई स्थानों पे उन्होंने उत्खनन किये इसको तुरंत ही खोशित करना चाहिए इसलिए जो पहली उसके बाद Conference हुई उस Conference में सचित्र सारा यह जो है विशय हमने परदिबादित किया लोगों को आश्चेर लगा लोगों को लगा शायद हमारा इंटर्प्रेशन गलती होगा पर एक एक बात को हमने वहितनानिक आधार पर रखने के कारण किसी की हिम्मत नहीं थी कि उस बात को विरौट कर सके उन्होंने हजारों मुद्राओं का संकलन भी किया हरिभाव के अपरिमित परिश्रम नई पीढ़ियों को भारत के संपन एवं सम्रद्ध इतिहास का आइना दिखाते हैं और देश के प्रती हमारा अभिमान चोगना करते हैं हरिभाव का अतुलनिय योगदान देखकर उन्हें सन 1975 में भारत सरकार की और से पदमश्री पुरसकार से सन्मानित किया गया वाकनकरजी को अनेको सन्मान मिले किन्तु उनके भारती एकला और इतिहास के प्रती निष्ठा और कार्य में कोई कमी नहीं आई उनका विनम्र स्वभाव, खोजी द्रिष्टी, छोटे बच्चे से लेकर बुढ़ों तक को पुरातत्विय ज्यान बाटने का स्वभाव कभी कम नहीं हुआ हरिभाव के इस महान कार्य में उनकी पत्नी सवभाग्यवती लक्षमी जी वाकन करका अतुलिनी ये योगदान रहा है 1963 में लक्षमी वहिनी और हरिभाव का विवाह संपन्न हुआ और तत्पशात उन्होंने हर कदम पर अपने पती का दिल से साथ निभाया हरिभाव के महान कार्य में लक्षमी वहिनी का समर्पन भी बराबर का भागिदार रहा है 3 अप्रेल 1988 के दिन सिंगापुर में उनका महत्मपुर्ण भाषन हुआ और उसी दिन दिल का दौरा पड़ा और वे चल बसे जब ये दुखद घटना घटी उस समय भी वाकनकरजी अपने कमरे की खिड़की के सामने दिखने वाले दृष्ष का रेखा चितर बना रहे थे हरिभाव की कार्य निष्ठा का इससे बड़ा आदर्श और क्या होगा फल्क की अपेक्षा न करते हुए एक संस्कृती साधक कर्मयोगी की तरह वे जीवन के अंतिम ख्षन तक अपने काम से जुड़े रहे इस महत्तम हस्ती ने भारतिय संस्कृती का ध्वज उरे विश्व में अभिवान से लहराया हमारे इतिहास की बिशाल समृद्धता का परिच हरीभव ने केवल भारतियों को ही नहीं अपितू दुनिया के हर इतिहास प्रेमी को करवाया अपने विराट कारिय से हरीभव इतिहास के पन्नों में और हमारे मन में अमर रहेंगे गुंश है कही महलों के दरोदराजों की लहर कही अटकी पड़ी है अतीत के आवाजों की आने वाली कल की सदा बीता हुआ कल है निर्मान के ध्यास में व्यग्र एक गहरा समंदर है धूनता है जो मोती पत्थर की लकीरों से छुडाता है वक्त को वक्त की जन्जीरों से न कहा न कह सकेगा वो वक्त उसको अलविदा दिशा बनकर रह गया है शक्स जो दिल में सदा अजय को वक्त की जन्जीरों से अजय को वक्त की जन्जीरों से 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